हेलो दोस्तो मैं हूँ रिशी केश और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्सकॉप तो IPL की तरफ से काफ़ वड़ा अपडेट सुनने में आया है आज एक BCC की ओफिशनल ने बताया है कि BCC IPL को इस साल अक्टोबर नॉवंबर के अंदर भी करवा सकता है ये एक possibility निगल के आई कि इस साल अक्टोबर नॉवंबर के अंदर IPL हो सकता है जनरली इस साल अक्टोबर नॉवंबर में ICC World T20 होने वाले Australia के अंदर लेकिन वो इस साल पोस्पोन होसता है क्योंकि Australia ने अपने country के अंदर 6 महिने का tourist band लगा दिया ये उस time सारी की सारी countrys free होने वाले उस time को भी international match नहीं होगा यानि अक्टोबर नॉवंबर के slot वर्ड कप अगर पोस्पोन होता है तो उस slot के अंदर IPL हो सकता है तो IPL क्योंब BCCI अभी भी काफी सार वेटन वाजिम खेल रहा है और राजिस्थान की कोन और उनने भी का गिर IPL कैंसल होता है तो बहुत दर नुकसान होगा सब party तो इसलिए BCCI से लगा हुआ है ये IPL को किसना किस तरह किसे कराया जाए इस साल तो अगर World Cup postpone होता है तो इस साल October November के अंदर IPL होगा अक्टोबर नॉमबर को काफी पछी बात आ रही है IPL की तरफ से और एक और बात कनफर्म हो चुकिए अगर इस साल का IPL नहीं होगा तो किसी भी प्लेयर को सेलरी नहीं मिलेगी जी हाँ BCCI ने कनफर्म करते किस साल IPL नहीं होगा तो कोई भी प्लेयर को सेलरी नहीं बिले क्योंकि अलडी फ्रेंचेस को बहुत आना नुकसान हो रहा है इस वज़े से किसी भी प्लेयर को सेलरी नहीं दी जाएगी तो रिपोर्ट ही आ चुकी है कि अगर इस साल का वर्टकप पोस्पन होता है तो अक्टोबर नवंबर के अंदर इस साल का IPL होगा और आपको IPL देखने हो मेलेगा इस साल का अक्टोबर नवंबर के स्लोट के अंदर तो काफ़ी प्रेविट आ रही है IPL की तरफ से तो मुझे उमीद है ये वीडियो को पसंद आई होगी हमारी वीडियो का बहुत बहुत होगी आपको नेक्स पूडियो के अंदर और यादर कियेगा स्पोर्ट नहीं तो कुछ नहीं